तो अभी तक अगर आपको ये पता नहीं है तो मैं बता देता हूँ कि लखनऊ में एक pitbull ने अपने ही घर की मालकिन को मार दिया। अब मीडिया वाले इसे किस तरह से बता रहे हैं?
घर का वफादार कैसे बना खूंखार?
घर में ताला, मालिक फरार, कातिल कुत्ता छत पर, क्या है ये सब?
सबसे पहले तो कोई डिसरिस्पेक्ट नहीं, कोई हेट नहीं उस बंदे को जो उसका एक्चुअल owner था, उसका नाम भी अमित है, मेरा नाम भी अमित है। ह्यूज रिस्पेक्ट है उनको क्योंकि भाई के साथ इतना सब कुछ हुआ, बेचारे की माँ चली गई, उनका कुत्ता चला गया, लेकिन फिर भी भाई एकदम पहाड़ की तरह डटे हुए हैं और लड़ रहे हैं दोनों चीज़ों से। जो मीडिया वाले उनके ऊपर सवाल उठा रहे हैं वो काफ़ी अच्छी तरह से हैंडल कर रहे हैं। ह्यूज रिस्पेक्ट है उनको। और सबसे ज़्यादा इसलिए कि भाई अभी तक ये मानने को तैयार नहीं है कि गलती उस breed की है, breed pitbull की गलती है, वो भाई मानने को तैयार नहीं है।
मैंने कुत्ते के breed देख के नहीं पाला था, एक जान समझ के पाला था।
हम किसी गलती नहीं निकाल सकते, जानवर है, एक्सीडेंट हो गया तो हम इस, इसके बेसिस पे जज नहीं कर सकते किसी को।
ह्यूज रिस्पेक्ट है इसके लिए उनको।
तो जो कैरेक्टर असैसिन हो रहा है एक breed का और एक owner का, विनती ये है कि वो वो बंद कर दी जाए।
अब उनके अकॉर्डिंग उनकी मदर जिनकी डेथ हुई pitbull attack की वजह से, वो ही उसका ध्यान रखती थी।
खाना हो गया, नहलाना हो गया, जो भी उसके नीडफुल थिंग्स होती थी डेली रूटीन, वो मेरी मदर करती थी।
अब वो 80 ईयर ओल्ड वुमेन है, वो उसे मतलब जॉगिंग पे तो नहीं ले जाएगी, है ना, ऐसे इंटेंसिटी वाले काम तो वो नहीं कर सकती। साथ ही वो कहते हैं कि वो अपने डॉग को घुमाने आज तक नहीं ले गए।
क्योंकि मैं अभी कुत्तों को बाहर टहलाने ले ही नहीं गया। जब मेरी छत इतनी बड़ी है, मैं उनको वहीं दौड़ाता था, वहीं खिलाता था।
ये एक मेटाफोर हो सकता है, लेकिन अगर ये मेटाफोर भी है तो उसका मतलब तो यही हुआ ना कि वो उसे घुमाने ले जाते हैं लेकिन कम ले जाते हैं या उतनी दूर नहीं ले जाते।
कुत्ते हमारे खुले रहते थे, घर में इतना बड़ा घर है।
देखो, घर चाहे जितना भी बड़ा हो, चाहे आपके पास एक कमरा है, चाहे आपके पास दस कमरे हैं, चाहे आपके पास पूरी प्राइवेट प्रॉपर्टी है, अल्टीमेटली है तो वो चार दीवारी, उसके बीच में ही उसको रहना है। तो जब हम अपने डॉग को वॉक करवाते हैं तो ये एक नेचुरल एक्सपोजर है उसके लिए कि कोई लिमिट नहीं है, कोई फिजिकल बाउंड्रीज नहीं है, तो ये दिमाग को खोल देता है।
आज के पहले लोग मेरे कुत्ते का नाम तक नहीं जानते थे, मेरे कुत्ते की breed तक नहीं जानते थे, मेरे कुत्ते का रंग तक नहीं जानते थे। अगर आप किसी से खड़े होकर पूछ लीजिए तो कुछ नहीं बता पाएंगे, क्योंकि मैं अभी कुत्तों को बाहर टहलाने ले ही नहीं गया।
लेकिन अगर आप अपने डॉग को हमेशा घर के अंदर चार दीवारी में, चाहे आपका घर कितना ही बड़ा हो, लेकिन फिर भी वो एक फेंस्ड एरिया क्या है अगर बड़ा कैनल नहीं तो। और एक वॉक ही ऐसा जरिया है जिसके थ्रू आप एक ट्रू बॉन्डिंग कर सकते हो।
खिलाना भी खिला खाना होता था तो अगर मम्मी एक एक बाइट अपना ले रही हैं तो लेफ्ट हैंड साइड से जो डॉग फूड होता है वो उनको दूसरे हाथ से वो खिलाती थी, या अगर रोटी खा रही हैं तो वो, तो इस तरीके का बॉन्ड था।
देखो, मैं फिर बोल रहा हूँ कि उनको ये गलतियाँ गिराने का वक्त नहीं है, लेकिन हमें इस इंसिडेंट से सीखना चाहिए। आप एक प्यार से ऑपरेट करके उसे अपने हाथ से खाना खिला रहे हो, एक हाथ से खुद खाना खा रहे हो, लेकिन उसके अगर आप नज़र उसके नज़रिए से देखें तो एक डॉग के ग्रुप में कभी भी ऐसा नहीं होगा, कभी भी नहीं। हद से ज़्यादा आप प्यार करते हो इसीलिए ऐसा कर रहे हो, लेकिन प्यार हम उस तरह से करें कि जो जिस प्यार को डॉग प्यार समझे, वो नहीं जिसको हम प्यार समझते हैं। क्योंकि अगर हमें उनसे एक्चुअली में प्यार है या अगर हमें सही मतलब पता है कि एक डॉग से कैसे प्यार किया जाता है, तो हम वो करेंगे जो उनके लिए सही है, ना कि वो जो हमें उस टाइम करना अच्छा लग रहा है कि अपने हाथ से खाना खिला रहे हैं।
फिजिकल एक्टिविटी में मैं खुद उनके साथ खेलता था।
खेलते टाइम स्क्रैच लगते हैं, आप जो जो भी डॉग ओनर्स हैं वो जानते हैं। मेरी मदर ओल्ड थी, स्किन वैसी थी, करा घबराई, उस चीज़ को लोगों ने देखा, उसको अलग तरीके से पोर्ट्रे करके बनाया गया।
खेलते दौरान स्क्रैचेस आना नॉर्मल नहीं है, लेकिन अगर आप डॉग के पर्सपेक्टिव से देखें तो वो अपनी जगह पे बिल्कुल सही है, क्योंकि पूरे दिन में उसने कुछ नहीं किया है। अब आधे घंटे या 20 मिनट का जो उसे टाइम मिला है तो वो फिर वो ऐसी पागलों की तरह खेलेगा जिस पे स्क्रैच भी आएंगे, कट भी लगेंगे, वो आपको मुंह से पकड़ेगा भी, सब कुछ होगा। ये बहुत ही गंदा बिहेवियर है, क्योंकि इससे डॉग को आदत पड़ रही है अपने मुँह को ह्यूमन की स्किन पे लगाने के लिए। तो अभी तो वो ऐसी मस्ती मजाक में लगा रहा है, ज़ोर से भी काट रहा होगा, लेकिन आपको मस्ती मजाक में लग रही है, लेकिन वो यूज टू हो रहा है ये करने के। और जब उसका दिमाग फिरेगा तो वो फिर वो ऐसे भी कर सकता है, ऐसे भी कर सकता है।
Brownie came to protect Ankit's home, who knew that the family members would need protection from this dog.
Trigger वो कैसे हुआ, वो घड़ी घ-, घंटी को लेके बहुत ज़्यादा वो ज़्यादा पैशनेट हो जाती थी कि अगर घर पे कोई आया है, घंटी बजी है, तो उसका था कि सबसे पहले रश करके वही जाएगी लेने। तो उस दिन भी ऐसा हो सकता है, मेरा अजम्पशन है कि घंटी बजी हो या मम्मी
मम्मी हो सकता है इसकी आदत थी दरवाज़ा खुलवाने की, जाके वो ना उठ पाई हो कोई भी कारणवश।
मम्मी नहीं जा पाई हो टाइमली, तो उसने खींचा हो या कुछ किया हो, उसके बाद एग्रेशन आ गया हो।
अगर एक डॉग प्रोटेक्शन के लिए लिया गया है तो वो वही कर रहा है जिसके लिए उसने, जिसके owner ने उसे लिया था।
आप जैसे उसको पालेंगे वैसे बनेगा, जिस मोटिव से पाल रहे हैं उस मोटिव से बनेगा।
मैं ये नहीं कह रहा कि उसके owner ने उसे उसके लिए ट्रेन किया था। वो डोरबेल बज रही थी, अमित ने प्रोटेक्शन के लिए लिया था, वो जाके देख रही थी कि कौन आया है।
आप पेट रख रहे हो घर में तो अगर आपकी बेल रिंग करेगी तो वो रिस्पॉन्ड करेगा। आपके घर में कोई, अ, स्ट्रेंजर आएगा या दिखेगा तो वो रिस्पॉन्ड करेगा। हो सकता है सुबह बेल बजी हो या सुबह कोई आया हो।
तो ये अकॉर्डिंग टू मी एक इशू है। देखो, अगर वो घर आपका नहीं आपके डॉग का है तो उसे भौंकना चाहिए। मेरे केस में अगर आपको नहीं पता है तो pitbull owner, first time dog owner और उसकी सारी वीडियोस मैं यूट्यूब चैनल पे अपने डालता रहता हूँ, तो उसे देखो। और अगर breed आपका कंसर्न है तो वो भी pitbull ही है। एक बार क्या था कि ये कमरे में अकेला था और मैं गया था अपने किसी फ्रेंड को रिसीव करने, वो आ रहा था कहीं से, ये सोया हुआ था तो मैं कमरा बंद करके चला गया। आधे घंटे में वापस आया अपने फ्रेंड को लेके। इसे स्मेल आ गई कि कोई तो नहीं आया या फिर आवाज़ आई हो। इसने ग्राउल करना शुरू कर दिया और वो पहली बार था जब मैंने इसे कुछ ऐसा करते हुए सुना हो, you know, ये ग्राउल कर रहा है इस तरह से। फिर मैं हल्का सा खड़ा रहा, मैंने दरवाज़ा खोला इस तरह से, हल्ला गुल्ला नहीं। देखो, अगर आपको सीखना है तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में। मैंने दरवाज़ा खोला और शांति से खड़ा रहा। ये भी मतलब ये मेरे बेड पे था और उस टाइम छोटा था तो जंप करके नीचे नहीं आया। जैसे ही इसने देखा कि मैं हूँ तो ये अपनी इस तरह की अलर्ट स्टेट से ग्राउल करने से एकदम चला गया सबमिसिव मोड में और रिलैक्स। तो ये तब होता है जब वो डॉग समझ पा समझता है कि ये घर उसका नहीं बल्कि आपका है। इन रियलिटी क्या है, आपका ही है ना। इस पूरे केस में मीडिया वालों के मज़े आए, पड़ोसियों के बहुत ज़्यादा मज़े आए। एक पड़ोसन थी उनकी कोई, उन्होंने कुछ येलो सा पहना हुआ था।
हम जितना बाहर से पत्थर मार मार के उनको बचा सकते थे, बट वो हटा नहीं वहाँ से, क्योंकि वो उसके सामने था उसका शिकार जो था।
कुछ लोग का ये कहना है कि उसने खाया, खाया कुछ नहीं।
कुछ मोहल्ले में लोग हैं जो उस तरह की बातें कर रहे हैं, उन्होंने अपना इंटरव्यू भी दिया है। उनके जी बिल्कुल मौका मिल गया, तो उन्होंने मौके का, अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाया खाली।
हाँ, उनको बात करने का मौका मिल गया है।
इससे हुआ क्या है, किस breed के ऊपर बात आ गई है।
इकतालीस देशों में ये खूंखार कुत्ता बैन है क्योंकि इसकी जो नस्ल है वो बेहद खूंखार है, ये बहुत गुस्सैल है, पल भर में इसे गुस्सा आ जाता है, आक्रामक है, इसकी जो प्रवृत्ति है बहुत आक्रामक है, इसका मजबूत जबड़ा है, अगर किसी को पकड़ ले तो आसानी से छोड़ता नहीं है।
इस दुनिया की वो breed जिसने सबसे ज़्यादा लोगों को काटा है वो कौन सी है? चिवावा। ये कोई breed नहीं है जो डॉग फाइटिंग के लिए बनी थी, ये कोई शिकारी breed नहीं है, ये कोई लार्ज साइज breed नहीं है, ये कोई सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट breed नहीं है, लेकिन ये वो breed है जिसने इस दुनिया में सबसे ज़्यादा लोगों को काटा है। अब बोलो, अब करो इसको बैन। इतना सा होता है वो, इतना सा। आप बात कर रहे हो कि pitbull ने काटा और उससे मौत हो गई, मैं बात कर रहा हूँ कि उस pitbull ने क्यों काटा, यानी कि वो अग्रेसिव था, डोमिनेंट था, इसलिए उसने काटा ना, वैसे तो नहीं काटता। सेम उसी तरह वैसे कई सारे चिवावा भी वैसे बन रहे हैं और स्मॉल साइज डॉग breed में ये ज़्यादा चांसेस होते हैं कि वो वैसा बने, तो वो वैसा क्यों बन रहे हैं, ये मेरा कंसर्न है। किसी कम्युनिटी के बारे में ज़्यादा नहीं बोलना चाहता, लेकिन आपको पता है कुछ लोग अपने घरों की छत के ऊपर खड़े होकर पत्थर फेंकते हैं। वो, वो लोग जो पत्थर फेंक रहे हैं उनके हाथ में बम दे के देखो क्या होगा, उनको अकल आ जाएगी उनके हाथ में बम देखते ही, या उनके पास कोई न्यूक्लियर वेपन दे के देखो क्या होगा। छोटी सी कोई बात हुई देश ही उड़ा दिया जा, अकल तो नहीं आएगी उनको। जब वो, जब वो उठा के पत्थर फेंक सकते हैं उनके हाथ में बम दे के देखो, वो बम भी मारेंगे। वैसे ही जब ये दुनिया एक चिवावा को सही से नहीं रख पाती, इतने से डॉग को जो इस दुनिया में सबसे ज़्यादा इंसानों को काट रहा है, गुस्से वाला हो रहा है, चिड़चिड़ा हो रहा है, तो उनके हाथ में जब आप एक pitbull जैसा बॉम्ब दे के देखोगे तो क्या होगा? यही होगा। अब एक breed के पीछे पड़ने से भी क्या होगा? कुछ नहीं। जब तक आप लोग इस चीज़ पे फोकस करते रहोगे ना कि एक breed अच्छी है दूसरी breed बुरी है, वो कोई न्यूज़ चैनल था A B, A B P Ganga, उसकी न्यूज़ एंकर हर कुछ बोल रही है कि हस्की हर किसी पे काटता है।
इसके अलावा अकिता इनु, ये बच्चों को अकेला छोड़ना इसके साथ खतरनाक माना जाता है। डॉबरमैन है जो कि अजनबी को देखकर आक्रामक हो जाता है। ग्रेट डैन है जो कि किलिंग मशीन के नाम से जाना जाता है। और हस्की किसी की भी जान ले सकता है।
इस तरह से एक breed को डिस्क्राइब किया जाता है। जब तक आप ये breed वाइज फोकस करते रहोगे ना, कुछ नहीं बदलेगा। डॉग गुस्सा क्यों हो रहा है, उसे सही से रखना कैसे है, ये आपका कंसर्न क्यों नहीं है?
अगर पालना है तो जो डोमेस्टिक breed है उन्हें पालें, इस टाइप के खतरनाक कुत्तों को ना पालें।
उन्होंने चार पांच breed बताई है जिनको लोग कंसिडर ना करें लेना, वो है अमेरिकन pitbull, ऑब्वियसली वो तो रहेगा ही हर जगह, और क्या है
Rottweiler, Siberian Husky, Doberman, Pinscher and Boxer breeds.
ये उन्होंने बताई है। लेकिन सिर्फ यही नहीं है, अगर आप खतरनाक breed के बारे में बात करो तो कंगल है, केन कोर्सो है, टिबेटन मैस्टिव्स हैं और टोसाइनू है, बहुत सारी breed है। किस किस को बैन करोगे और किस किस से लोगों को सावधान रहने के लिए कहोगे? और जिन लोगों का भी आर्ग्यूमेंट, ये बहुत ही अच्छी बात है कि मेरे पास एक pitbull है, जिन लोगों का भी आर्ग्यूमेंट है ना कि pitbull खतरनाक होते हैं, डेंजरस होते हैं, प्लीज़ मेरे कोको की तरफ देखो।
तस्वीरों में दिख रहा ये कुत्ता मौत का दूसरा नाम है, क्योंकि कहा जाता है pitbull जब हिंसक होता है तो अपने मालिकों को भी नहीं छोड़ता।
देख के आपको समझ आ जाएगा कि pitbull, सारे pitbull ऐसे नहीं होते, सारे डॉग्स ऐसे नहीं होते, कोई breed स्पेसिफिक इसके लिए नहीं बनी है। वो बेचारे बच्चे बैठे बैठे ये नहीं सोचते रहते कि यार कब जैसे खाऊंगा मैं किसी को, ये नहीं होता उनके दिमाग में। गवर्नमेंट ऑफिशियल से बात कर रहे हैं कि pitbull के लिए या ऐसी खतरनाक breeds के लिए एक license होना चाहिए, बहुत अच्छी बात है।
देखिए, अगर किसी के पास license नहीं है तो हम पाँच सौ से लेकर पाँच हज़ार तक जुर्माना करते हैं। अगर जुर्माना नहीं देता तो हम कुत्ते कुत्ते को जब्त भी कर लेंगे।
लेकिन वो owner को license मिलता कैसे है? जब आप गाड़ी चलाने का license लेते हो तो वो कैसे मिलता है? आप जाते हो कि मेरे को license दे दो और मिल गया license. ऐसे ड्राइविंग test होता है ना, आपसे पूछा जाता है ना कि अलग अलग जो साइंस है उनका मतलब क्या है, ऐसा होता है कि नहीं? तो pitbull के बारे में और ये जो license लेने की प्रक्रिया है, इसको ऐसा करो तब इसका फ़ायदा है, नहीं तो license क्या है, एक एडिशनल document है, सिर्फ कागजी तो है, वो ले लिया, उस काम ख़त्म।
ये उसका license है, ठीक।
license अगर रखना है तो उसके लिए कुछ तो हो, कुछ ट्रेनिंग हो, कुछ बेसिक चीज़ें पूछी जाए उससे जो license एक्वायर कर रहा है, उसके डॉग को इवैल्यूएट किया जाए, कोई बिहेवियर इश्यूज तो नहीं है, इस तरह का प्रोसीजर हो तो license का मतलब भी हो।
मैं एज अ रेसिडेंट बस यही है कि वो कुत्ते को यहाँ से हटना चाहिए और नगर निगम को इस चीज़ पे, और मुझे नहीं पता उसके पास license है इस कुत्ते का या नहीं।
एक फर्स्ट टाइम owner होने के बाद भी पहली बार मैं एक कुत्ता ले रहा था, अप, अपनी ज़िंदगी में मैंने इससे पहले कभी कुत्ता नहीं लिया, फिर भी मैंने एक pitbull लिया और देखो अब उस pitbull को, आपको एक इंच भी अगर उसमें अग्रेशन या ऐसा कुछ दिखेगा ना तो आप मेरे को बोलना।